नमस्कार दोस्तों, ईश्वर सदैव आपका भला करे और आपकी झोलियाँ ईश्वर के आशीर्वाद से हमेशा भरी रहें। तो दोस्तों, आज बात करेंगे एक विशेष सपने की। हमारे एक दर्शक है जिनकी क्वेरी आई थी कि वो बार बार सपना देखते हैं कि वो खुद को छुपते हुए देख रहे हैं या लोग उनका पीछा कर रहे हैं या खुद को आ, वो किसी घर में आ, छुपता हुआ देखते हैं। देखिए, इस से संबंधित और भी अन्य सपने हो सकते हैं, जैसे कि आप किसी जानवर से बच रहे हैं या आप किसी भूत प्रेत से बच रहे हैं या भाग रहे हैं या छुप रहे हैं या आप किसी चीज़ में छुप रहे हैं या जंगली जानवरों से छुप रहे हैं, मतलब बहुत सारे सिचुएशंस हो सकती हैं। तो उन सिचुएशंस को इनके क्या वास्तविक अर्थ होते हैं और क्या साइकोलॉजिकल अर्थ होते हैं, क्या एस्ट्रोलॉजिकल मीनिंग्स होती हैं, उन सबको हम इस वीडियो में जानने का प्रयास करेंगे। तो वीडियो को अंत तक देखें और यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, क्योंकि यहाँ आपको ड्रीम से रिलेटेड बहुत सारे आपके क्वेश्चंस का समाधान होता है। और आप हमें कमेंट में भी लिख सकते हैं जो भी डिफरेंट ड्रीम होता है, और उसके लिए आप मुझसे रिक्वेस्ट भी कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पे भी आप बात कर सकते हैं, तो मैं उस पर वीडियो बनाने का पूरा प्रयास करती हूँ। तो अगर हम साइकोलॉजिकली बात करें तो ये जो सपना होता है छुपने का या खुद को छुपाते हुए देखना या खुद छुप जाना कहीं किसी चीज़ में, किसी चीज़ के अंदर, और ख़ासकर स्पेशली यदि सपना बार बार आए तो ये जो सपना होता है या आपके अंदर कोई एंग्जाइटी चल रही है, कोई परेशानी आपके मन में, कोई चिंता जब चलती रहती है, कोई स्ट्रेस चल रहा होता है, किसी चीज़ को लेकर कन्फ्यूज़न होता है कि मैं ये करूँ या ना करूँ। और कभी-कभी आपके जो इमोशंस होते हैं, चाहे वो खुशी के इमोशंस हो चाहे दुख के इमोशन हो, जब आप उनको छुपाना चाहते हैं या आप आ, अपने अंदर कोई प्रोटेक्शन चाहते हैं, मतलब आप ये चाहते हैं कि आपकी जो फीलिंग है वो लोगों के सामने ना आए, वो सुरक्षित रहे और आप आगे ज़िंदगी में बढ़ें। खासकर आप किसी डिफ़िकल्ट सिचुएशंस को जब अवॉइड करना चाहते हैं तब भी आपको छुपने के सपने आते हैं। देखिए, हर व्यक्ति की सिचुएशंस अलग होती है। अब लाखों करोड़ व्यक्ति रोज़ अगर इस तरह के सपने देख रहे हैं तो ज़रूरी नहीं है ना कि हर आदमी की सिचुएशन एक जैसी हो। तो देखिए, मैं सबसे पहले यही बात करूँगी, जब भी सपना आए तो इस सपने को देखने से पहले आप अपनी सिचुएशन देखें कि वास्तविक रूप में आपकी क्या सिचुएशन, और ख़ासकर बार बार आ रहा है तो ये सपना कब रिपीटेडली आपकी लाइफ में आता है, जब आप स्ट्रेस में होते हैं या जब खुशी में होते हैं या जब किसी इमोशंस को छुपाना चाहते हैं या आप किसी कन्फ्यूज़न में होते हैं या स्ट्रेस में होते हैं, मतलब ये चीज़ें आपको खुद से ही चेक करनी पड़ेंगी। अब लाखों करोड़ों लोग की सिचुएशन उनकी फीलिंग के हिसाब से हम चेक नहीं कर सकते, तो इसके लिए आपको खुद से अपने ड्रीम्स को एनालाइज करना पड़ेगा। लेकिन ये सपना कहीं ना कहीं किसी अवॉइडेंस की ओर दिखाता है, मतलब आप भागना चाहते हैं जिम्मेदारियों से, चाहे इमोशन से, चाहे अपने कंफ्यूजन से, चाहे स्ट्रेस से छिपना चाहते हैं, या आप उसको फेस टू फेस उसका सामना नहीं करना चाहते, ये उस ओर भी संकेत करता है। अब ये सपना आपको कहीं ना कहीं ये भी बताता है कि आप अपनी इमोशंस या फीलिंग्स को भी छुपाना चाहते हैं। अब ज़रूरी नहीं है कि वो फीलिंग्स दुख भरी हो, कभी-कभी हम अपनी खुशियाँ भी छुपाना चाहते हैं लोगों से, तो ये उस ओर भी संकेत करता है। इसके अलावा यदि आप ये सपने में देखते हैं कि आप किसी घर में छुप गए हैं, बाहर लोग आपके शोर मचा रहे हैं, आप उनसे भाग रहे हैं, छिप रहे हैं, तो ये एक अच्छा सपना होता है। ये बताता है कि आप अपनी कैपेबिलिटी को, आप अपनी योग्यता को पहचान रहे हैं। आ, आपको ये भी पता है कि जो परिस्थितियाँ हैं या जो भी परेशानियाँ हैं, मैं इनसे बाहर आ जाऊँगा, ये डिफ़िकल्ट सिचुएशंस मेरे लिए कुछ नहीं है। तो ये सपना कहीं ना कहीं आपका छुपना लोगों की भीड़ से बताता है कि आप अपनी एबिलिटी को पहचान रहे हैं और आप इजीली आगे आ जाएंगे, ऐसा आपका दिमाग आपसे कह रहा है और ये पॉजिटिव ड्रीम होता है। इसके अलावा यदि आप देखते हैं कि आप खुद को घास में, बड़ी-बड़ी घास है या पेड़ है, आप उसमें खुद को छुपा हुआ देखते हैं, देखिए ये अच्छा सपना होता है। यदि हरी-हरी घास, हरा-हरा पेड़ है, उसके पीछे आप अपने आप को छुपता हुआ पाते हैं, तो बताता है किसी तरह की सफलता आपको मिलेगी बिजनेस में या फैमिली लाइफ में, या कोई भी अच्छी आ, सूचना आपको मिल सकती है। इसके अलावा एक सपना ये भी होता है कि हम देख रहे हैं भूत आ रहा है पीछे से, हम भूत से भाग रहे हैं, प्रेत से भाग रहे हैं, आत्मा से भाग रहे हैं। देखिए भूत प्रेत का सपना बहुत हद तक निगेटिव थॉट्स, निगेटिव विचार या लाइफ में कोई निगेटिविटी चल रही होती है उसकी ओर संकेत करता है। तो जब आप किसी निगेटिविटी से खुद को घिरा पाते हैं तब आप इस तरह के सपने देखते हैं जिसमें आप भूत से, प्रेत से, आत्मा से, ऐसी किसी भी निगेटिव या पैरानॉर्मल जो चीज़ें होती हैं आप उससे भाग रहे हैं। इसके अलावा ये सपना ये बताता है कि आपको अपने प्रॉब्लम को, अपनी सिचुएशंस को फेस करना शुरू कर देना चाहिए। तो आप देखेंगे कि जो इस तरह के सपने, खासकर भूतों से जो संबंधित ड्रीम्स होते हैं, आत्माओं से संबंधित ड्रीम्स होते हैं, वो ख़त्म हो जाते हैं। जब हम अवॉइड करते हैं ना सिचुएशंस को कि चलो देखा जाएगा या ठीक है कुछ दिन बाद ही प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, तब इस तरह के सपने ज़्यादा आते हैं। इसके अलावा यदि आप देखें कि कोई व्यक्ति आपसे ही चिपके भाग रहा है तो ये बताता है कि आप वास्तविक ज़िंदगी में बहुत अकेलापन महसूस कर रहे हैं, इसलिए आप इस तरह का सपना देख रहे हैं कि कोई व्यक्ति या लोग आपसे छिपकर भाग रहे हैं। इसके अलावा यदि सपना आप देखते हैं कि कोई जंगली जानवर जो है वो आपका पीछा कर रहा है, तो ये कहीं ना कहीं एनिमल इंस्टिंक्ट, मतलब कोई इच्छा, कोई चेतना आपके अंदर जागृत हो रही है और ये चेतना कहीं ना कहीं आपको एक न्यू चैलेंज को एक्सेप्ट करने की ओर बता रही है कि आप किसी नई जो चीज़ें आने वाली हैं आपकी ज़िंदगी में, या कोई नई अपॉर्चुनिटी आने वाली है, कोई नया अवसर आने वाला है आपकी ज़िंदगी में, आपको उसको फेस करना और उसके लिए आपको कुछ नया करना भी है। तो एनिमल से भागना एक अच्छा सपना होता है। ये बताता है कि आपकी ज़िंदगी में कुछ नया आने वाला है, बस ज़रूरत है पैशन के साथ उस चीज़ के पीछे भागने की। और इसके अलावा यदि आप सपने में देखते हैं कि आप खुद को किसी कब्रिस्तान में या किसी ऐसे गड्ढे में जिसे आप कब्र कहते हैं, या आप ये देखें कि कोई जो कॉफ़िन बॉक्स होता है उसमें आप खुद को छुपा हुआ पाते हैं, तो ये बताता है कि जल्दी से आपको कोई अनएक्सपेक्टेड न्यूज़ मिलने वाली जो बहुत अच्छी होगी। हो सकता है आपको विवाह की सूचना मिले या कोई भी ऐसी अच्छी सूचना की आपको प्राप्ति हो सकती है। तो देखिए इस तरह के जो सपने होते हैं, और भी सिचुएशंस हो सकती हैं, लेकिन मैंने कुछ सिचुएशंस को यहाँ लेने का प्रयास किया और आपको ये बताने का प्रयास किया कि बहुत हद तक जो सपना होता है सेवेंटी टू एट्टी परसेंट जो होता है छुपने का सपना, आप किसी चीज़ को अवॉइड करना चाहते हैं तब इस तरह के सपने ज़्यादा आते हैं। तो जब भी इस तरह के सपने आएँ, अपनी परिस्थितियों को, अपने जो आपकी रियल लाइफ में जो प्रॉब्लम्स चल रही हैं उनको समझें और ये देखें कि आप क्या वास्तविक रूप में उनसे भाग रहे हैं या आप उनको चैलेंजेस के साथ फेस कर रहे हैं। यदि भाग नहीं रहे हैं तो ये सपना बताता है कि अब समय है आपको इनको फेस करना है और बहुत आप कह सकते हैं टैक्टफुली आप हैंडल करना शुरू कर दें, आपको सफलता मिलेगी। और यदि आप भाग रहे हैं वास्तविक रूप में किसी समस्या से डर कर, घबरा कर, तो उन्हें फेस करना शुरू कर दें। जैसे जैसे आप फेस करना शुरू कर देंगे, इस तरह के जो सपने हैं वो आने बंद हो जाएंगे। तो दोस्तों आशा करती हूँ छोटी सी जानकारी आपको पसंद आई होगी, आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। ऐसे ही हेल्पफुल वीडियोस के लिए और जानकारियों के लिए कृपया हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करना ना भूलें। तो फिर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।